टोटल एक लाख इक्कीस हजार का प्रॉफिट यहाँ पे अभी तक निकल कर आया है। और मैं बता देना चाहता हूँ, ये अकाउंट आप खुद हिसाब लगा सकते हो, लाइक ये अकाउंट अप्रोक्स बारह लाख रुपए का अकाउंट है। तो अगर मैं साल भर में इस असली पैसे को लगाने से पहले यहाँ पर क्या है, यहाँ पे आपको मॉर्निंग में ही लेवल शेयर कर दिए जाते हैं और मैक्सिमम टाइम वो लेवल बहुत ही परफेक्शन के साथ work करते हैं। आप मेरी वीडियोस को चेक कर सकते हैं कैसे काम किया जाता है। दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा कि trading का फ्यूचर क्या हो सकता है। अगर आप trading के अंदर इन्वॉल्वमेंट रखना चाहते हो और ये डर है कि भाई trading बंद हो गई तो मेरा क्या होगा, देन डेफिनेटली इस वीडियो के बाद में आपको आंसर मिल जाएगा। सबसे पहली बात मैं बताना चाहूंगा, आज छह अक्टूबर है और छह अक्टूबर को यहाँ पर ट्रेड लेवल्स जो होते हैं पेपर ट्रेड करने के लिए, प्रैक्टिस करने के लिए जो शेयर किए जाते हैं, उनके तहत देखा जाए तो आज का जो लेवल था ना वो eighty three twenty seven fifty, ये हमारा लोअर जोन था और eighty three point forty six zero zero हमारा अपर जोन था, जो कि पेपर ट्रेड करने के लिए मैं अपने ग्रुप में शेयर करता हूं। तो अगर हम इनको रियल मार्केट में चेक करें कि भाई क्या हुआ आज का, क्या क्या कंडीशन बनी, देन हम यहां पर अपने trading से ऊपर उठकर लाइक यहां पे अपने demat account के ऊपर आते हैं। demat account के ऊपर जैसे मैंने आपको बताया लाइक eighty three point two seven like five zero हमारा ये लोअर जोन था कि भाई हमको यहाँ पे लोअर जोन पर एंटर करना था। मार्केट कुछ यहाँ पर खुली और लोअर जोन की मैं बात करूं तो आज का जो लोअर जोन काउंट हुआ है वो काउंट हुआ है अप्रॉक्स लाइक यहाँ पे देखो आप, सबसे छोटी कैंडल जो बनी है नीचे तक 83, 25, 25। सो बेसिकली अगर कोई इंसान यहाँ पर प्रॉपरली एंट्री कर रहा है देन डेफिनेटली वो यहाँ पे काफ़ी इजी वे में सही जगह पर एंटर कर पाएगा और एंटर करने के बाद में काफ़ी अच्छे तरीके से मूवमेंट काउंट हुई है। सबसे ज़रूरी बात आ जाती है, जब भी कभी ऐसी कंडीशन मिलती है तो आपको क्या करना है, आपको वेट करना चाहिए। सबसे सिंपल बात है, क्योंकि सही जगह पर एंटर करना ही शेयर मार्केट में प्रॉफिटेबल रहने की एक अच्छी बात मानी जाती है। अब बात आती है, जैसे कि आप देख सकते हो, कुछ ना करते हुए भी कुछ ना कुछ मिल जाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी बात होती है। लाइक कह सकते हो लाइक नवंबर मंथ की कॉल सेल थी तो कॉल को एग्जिट क्यों किया गया, उसके पीछे का रीज़न, जब भी हमारे लोअर जोन के पास में, लाइक अगर मैं इंट्राडे की बात कर रहा हूं, अगर लोअर जोन के पास में लेवल आता है तो उस कंडीशन में हम लोग ट्रेड को जो कॉल होता है उसको एग्जिट कर देते हैं। यहां पर क्या करते हैं, हम लोग पुट में एंटर कर जाते हैं, जैसे कि मैंने किया भी था, बट बेसिकली टारगेट अचीव नहीं हुआ। पूरा दिन मूवमेंट के बाद भी शाम के समय वापस प्राइस उसी जगह पर आ गया, वरना मुझे यहां तक के अप्रोक्स 2000 तक का प्रॉफिट भी दिखाई दिया। बट फिर लास्ट टाइम के अंदर कह सकते हो मार्केट क्लोज होने पर प्राइस वहीं पर आकर बंद हुआ। तो इस कंडीशन में भी अप्रोक्स सेवन फिफ्टी रुपीज उस ट्रेड के अंदर कंप्लीटली बुक हो गए। सबसे अच्छी बात यह है। और तीसरी चीज आ जाती है कि यहां पर सेफ्टी ज्यादा है। अब आप कहेंगे भाई आपने तो करेंसी करेंसी के बारे में काम किया है, बट हमें तो शेयर मार्केट में बताया जाता है कि शेयर मार्केट में बहुत सारी चीजें होती हैं। जी मैं एग्री करता हूं। जैसे कि आप लोग जब डिग्री लेने जाते हो ना मेरे भाई, लाइक मैं पूरी चीजें समझाता हूं, पहले यहाँ पे क्लियर कर देता हूं। ये तो हुई बात सारी क्लियर। यहाँ पे यूरो की बात करें, यहाँ पे भी सेल में है, ये भी सेल में है और ये भी, ये ग्रीन भी आ चुका है। तो तीनों के तीनों प्रॉफिट ही देके जाएंगे हमको सोमवार में। अभी की बात करें तो शाम के छह बज रहे हैं जब मैं वीडियो क्रिएट कर रहा हूं आपको अपडेट करने के लिए। तो ये तीनों चीजें तो मुझे प्रॉफिट देंगी। प्लस इसी तरीके से मैंने दिसंबर की कॉल को शॉर्ट किया है फिफ्टी लॉट, तो यहां पर भी मुझे प्रॉफिट ही दिखना है, कॉमन सी बात है, शॉर्ट किया हुआ है।
ईजिली बैठा रहूंगा, मुझे कोई दिक्कत की बात नहीं है। प्लस हमने यहाँ पे फ्यूचर बाय भी किए हुए हैं, अगर कोई प्रॉब्लम होती है तो यहाँ पे मैनेज किया जा सकता है। तो इस तरीके से काम किया गया। अब काफी लोग सोचेंगे क्या इसमें कंटिन्यू अर्निंग की जा सकती है। मैं आपको एक चीज और दिखा देता हूं। यहाँ पे बात की जाए तो ये बेसिकली इस पर्टिकुलर अकाउंट का जब से स्टार्टिंग है तब से सारा का सारा डिटेल है। जुलाई मंथ से ये अकाउंट कनेक्ट हुआ है एल्गो सिस्टम में। लाइक यहाँ पे करेंसी में ही काम किया गया, तो जुलाई मंथ को हम चूज कर लेते हैं, सॉरी जुलाई मंथ में जाते हैं, जून से कर लेते हैं, ये लीजिए सात तारीख तक। तो यहाँ पे बात की जाए तो एक जेन्युइन तरीके से प्रॉफिट बन सकता है क्या? जी हाँ, बन सकता है। टोटल एक लाख इक्कीस हजार का प्रॉफिट यहाँ पे अभी तक निकल कर आया है। और मैं बता देना चाहता हूँ ये अकाउंट आप खुद हिसाब लगा सकते हो, लाइक ये अकाउंट अप्रोक्स बारह लाख रुपए का अकाउंट है। तो अगर मैं साल भर में इस अकाउंट को डबल भी कर पाता हूँ देन डेफिनेटली बहुत अच्छा रिटर्न। अगर मैं उसके अंदर बारह लाख में केवल छह लाख भी निकाल पाता हूँ पूरे साल के अंदर, देन डेफिनेटली एक बहुत ही अच्छा रिजल्ट काउंट होता है। यहाँ पे आप देखोगे तो प्रॉफिट जो है लाइक कह सकते हो पर डे के हिसाब से भी एवरेजिंग निकाली जाए तो एक डिसेंट अमाउंट के प्रॉफिट्स निकल के आते हैं। मेन चीज है कुछ ना कुछ आता है। आज की बात करें छह तारीख की मैं बात करूं तो यहां पर भी अप्रोक्स कह सकते हो टू थाउजेंड और थ्री थाउजेंड रुपीज का प्रॉफिट यहां पे हमें शो होगा। अब इससे हमें सीखने के लिए क्या मिलता है? सीखने के लिए हमको ये मिलता है कि अगर कोई इंसान अपना फ्यूचर यहाँ पे क्रिएट करने की सोच रहा है देन डेफिनेटली उसको थोड़ा सा income अपनी पहले जनरेट करनी चाहिए। कॉमन सी बात है, एक लाख, दो लाख, तीन लाख अगर वो यहाँ पे इन्वेस्ट करता है देन उसकी एक्सपेक्टेशंस अगर बहुत ज्यादा है देन डेफिनेटली प्रॉब्लम होगी, तो आपको यहाँ पे थोड़े से फंड की रिक्वायरमेंट पड़ती ही पड़ती है। रही बात काम करने का, देखो मैं आपको एक चीज बताना चाहूंगा। अगर हम फ्यूचर की बात करें कि भाई यहाँ पे trading का क्या फ्यूचर हो सकता है, आपको एक चीज बोलना चाहूंगा, ये चीज आप सब लोग एग्री भी करोगे। जैसे कि बात की जाए कोई भी बिजनेस होता है, अगर मैं उस बिजनेस को काउंट करूं तो बिजनेस में क्या-क्या चीजें होती हैं। सबसे पहली बात है, आपने कहीं से कोई प्रोडक्ट को बाय किया, आपने उस प्रोडक्ट को अपने शॉप के ऊपर रखा, रखने के बाद आप उसको सेल कर रहे हो। यही एक नॉर्मल प्रोसेस होता है कि यहां से आप सस्ते में मान लीजिए दस रुपए का कोई प्रोडक्ट खरीदते हो, दस रुपए के प्रोडक्ट पे अपनी कुछ वैल्यू ऐड करते हो, करने के बाद में ट्वेल्व रुपीज पे उसको सेल कर देते हो। यही एक नॉर्मल प्रोसेस है। यहां पर बहुत सारी चीजें होती है कि उस प्रोडक्ट की डिमांड है नहीं है मार्केट के अंदर, आप जहां से खरीद रहे हो क्या वहां से उसका प्राइस आपको लोअर टू लोअर मिल पा रहा है, बल्क में खरीदने पर आपको लोअर टू लोअर प्राइस मिल पा रहा है। तीसरी चीज आ जाती है, अगर वो प्राइस आपने खरीद भी लिया और एक टाइम वैल्यू के साथ, मान लीजिए एक प्रोडक्ट आपने खरीदा और पता लगा चार साल लग गए उसको बेचने में, देन डेफिनेटली वहां पे प्रॉब्लम काउंट होती है। प्लस कोई ऐसी प्रॉब्लम हो गई कि किसी को उस प्रोडक्ट की जरूरत नहीं है, देन डेफिनेटली आपका हंड्रेड परसेंट जो फंड है ना वो वहां पे कह सकते हो बर्बाद हो सकता है। तो नॉर्मल रियल लाइफ की बात करूं तो रियल लाइफ के अंदर कुछ इस तरीके से बिजनेस होता है। बट trading की जब बात की जाती है ना मेरे भाई, तो trading एक डिफरेंट टाइप का मैटर हो जाता है। कैसे समझो, स्टार्टिंग के टाइम में लाइक पुराने जमाने में बार्टर सिस्टम यूज होता था कि तुम्हारे टमाटर और मेरी प्याज, जिसको जितनी जरूरत है उसके हिसाब से एक्सचेंज ऑफर के तहत उसको एक्सचेंज कर लो। बट आज के समय में आप घर बैठे बैठे आप अपने घर के लैपटॉप से आप अपने घर के लैपटॉप से दूसरे घर में बैठे हुए एक इंसान के लैपटॉप पे ऑर्डर जा रहे हैं आपके और आपको पता नहीं है कि सामने वाला कौन है जिसके साथ आप बिजनेस कर रहे हो। ये अपॉर्चुनिटी केवल और केवल आपको कह सकते हो आज के समय में मिल रही है, वो भी कहां पर, शेयर मार्केट में। नॉर्मल लाइफ में होता क्या है, कोई भी प्रोडक्ट खरीदोगे तो उसकी वैल्यू ऊपर की तरफ जाएगी तभी प्रॉफिट होगा। अगर प्रोडक्ट साइडवेज हो गया तब भी आपको लॉस होंगे, बिकॉज उसकी कुछ ना कुछ एक्सपायरी जरूर होगी। इसी तरीके से वो नीचे गिर गया देन डेफिनेटली तो, तो वहां पे ह्यूज लॉसेस आपको देखने के लिए मिलेंगे। तो यहां पर केवल एक ही जगह पे प्रॉफिट आ सकता है अगर किसी प्रोडक्ट की डिमांड हाई है एंड आपके पास वो प्रोडक्ट है और आपके आसपास के लोग जो हैं आपसे वो प्रोडक्ट खरीदना चाहते हैं। क्लियर? बट शेयर मार्केट में ऐसा कुछ भी नहीं है। शेयर मार्केट में ऐसा होता है कि कोई चीज भाई ऊपर जा रही है तब भी आप पैसा कमाओगे, कोई चीज नीचे जा रही है तब भी पैसा कमाओगे, और कोई चीज साइडवेज हो जाती है तब भी पैसा कमाओगे। बस आपको एक चीज का ध्यान रखना है कि आपका पॉइंट क्या है, आपके लॉजिक्स क्या है जिस भी चीज पर आप काम कर रहे हो। शेयर मार्केट का फ्यूचर की अगर मैं बात करूं तो फ्यूचर में ये बात ध्यान रखो, बिजनेस वो चलता है जिसमें सभी पार्टीज को प्रॉफिट हो। कॉमन सी बात है, आप सोचो आपके साथ में आपने कहीं से प्रोडक्ट खरीदा, ठीक, आपने वो प्रोडक्ट को अपने आप लाइक वैल्यू ऐड करके बेचने की बात की, प्लस थर्ड पार्टी जो आपका कस्टमर है उसकी बात की जाए तो अगर सोचो आपको प्रॉफिट नहीं हुआ तो चैन ब्रेक हो जाएगी, उस कंडीशन में बिजनेस मॉडल फेल काउंट होगा। आपके जो सप्लायर है उसको प्रॉफिट नहीं हुआ देन डेफिनेटली वो अपना work कंप्लीट बंद कर देगा, देन आपको भी वहां पे प्रॉब्लम होगी। अगर आप दोनों को प्रॉफिट हुआ, आपके कस्टमर को प्रॉफिट नहीं हुआ, देन डेफिनेटली आप अपने प्रोडक्ट के साथ में झुंझुना बजा सकते हो, क्योंकि कोई प्रोडक्ट खरीदने के लिए होगा ही नहीं, किसी को उसकी जरूरत ही नहीं है, तो खत्म सब कुछ। तो ये बिजनेस मॉडल ऐसा काउंट होता है। अब सोचो शेयर मार्केट की बात करें तो गवर्नमेंट की बात करें तो गवर्नमेंट को भी प्रॉफिट है, ठीक है, प्लस यहां पे जो बात करें जो बिजनेस को रन कर रहे हैं उनको भी प्रॉफिट है, कॉमन सी बात है, प्लस जो नॉर्मल कस्टमर्स हैं उनको भी बात की जाए तो उनको भी प्रॉफिट है। तो तीनों के तीनों जगह के जब बिजनेस को प्रॉफिट देखे जाते हैं उस कंडीशन में कह सकते हो बिजनेस कंटिन्यू रन करने वाला है। रही बात फ्यूचर की, तो आप खुद अंदाजा लगा सकते हो कोविड कंडीशन के बाद में मैक्सिमम लोग जो job पे ज्यादा डिपेंडेंट हुआ करते थे, आज मैं देख रहा हूं एक अच्छा खासा पढ़ा लिखा आदमी जिसकी सैलरी एक लाख रुपए है ना, वो इंसान भी अपनी एक लाख सैलरी के अलावा कुछ ना कुछ साइडवेज income जनरेट करने की बात जरूर करता है। किस चीज को लेकर कि भाई मेरी इन्वॉल्वमेंट उसमें ना हो, मेरी टाइम वैल्यू की इन्वॉल्वमेंट उसके अंदर ना के बराबर हो। मैंने पैसा कमाया, उस पैसे को काम पे लगाया और काम पे लगाने के बाद में वो पैसा मुझको चाहे महीने के एक लाख पे पांच हजार भी आ जाए ना, तो डेफिनेटली वो खुश है। क्यों खुश है? क्योंकि वो समझ चुके हैं कि कोविड कंडीशन में क्या कंडीशंस बनी है। कॉमन सी बात आती है, ये बातें आदमी को तभी पता लगती है जब कह सकते हो कि उस पर प्रॉब्लम सामने निकल के आती है। मैं ऐसे ऐसे लोगों को देख रहा हूं जो लोग बेचारे job करते हैं, बीच में कभी कोई प्रॉब्लम हो जाती है, नौकरी छूट जाती है, देन डेफिनेटली उनकी फैमिली कंडीशन इतनी बुरी हो जाती है, उनके कारण, उनकी फाइनेंशियल प्लानिंग सही ना होने के कारण उनकी पूरी फैमिली सर्वाइव करती है। ये बात ध्यान रखने की हो जाती है। और, और मैक्सिमम लोग ना, ये जो job करने वाले लोग होते हैं, देखो मैं किसी की बुराई नहीं कर रहा हूं, ये बात सोचते ही नहीं है। इनको ये लगता है कि job है सब कुछ सही है, बट मेरे भाई आपको प्लान बी हमेशा रेडी रखना जरूरी है। जैसे कि मैं खुद रखता हूं, कॉमन सी बात है, आपको बेसिकली बताना चाहूंगा प्लान बी हमेशा रेडी होने चाहिए। मान लीजिए मुझे इंडियन मार्केट के अंदर, करेंसी मार्केट के अंदर काम करने के लिए नहीं दिया जाता, जबकि ऐसा कभी होगा नहीं। सबको पता है कि करेंसी मार्केट सबसे स्टेबल मार्केट है और गवर्नमेंट को इससे प्रॉफिट हो रहा है और गवर्नमेंट तो इसको रन करना ही पड़ेगा क्योंकि दो देशों के बीच में व्यापार करने के लिए करेंसी की रिक्वायरमेंट होती ही होती है, तो कभी ये बंद नहीं होगा। बट कभी अगर ये बंद भी हो जाता है तो मेरे पास प्लान बी हमेशा अवेलेबल है कि भाई मैं क्या करूंगा, मैं इसलिए दुबई जाऊंगा और वहां पे जाके अपना forex international trading account open करके काम कर सकता हूं, वहां पे एक छोटी सी कंपनी रजिस्टर करके, तो मेरे पास भी प्लान बी है। सो जिनके पास job है, प्लीज आप लोग भी अपने प्लान बी को तैयार करके जरूर रखो। प्लान बी कुछ भी हो सकता है, जरूरी नहीं है कि वो trading ही हो, मैं ये बात नहीं कह रहा हूं। मेन चीज है आपको अपने पैसे से काम कराना जब तक नहीं आएगा तब तक आपको जिंदगी भर अपने पैसे के लिए काम करना पड़ेगा। अगर आप खुद के मालिक बनने की बात कर रहे हो देन डेफिनेटली आपको एक ह्यूज अमाउंट की जरूरत पड़ने वाली है। बट अगर आप कह रहे हो कि भाई मेरा जो पैसा है ना, अगर वो पैसा महीने के चार परसेंट पांच परसेंट भी कहीं से रिटर्न निकल कर आता है, देन डेफिनेटली आप साल भर में देखोगे तो आपके पैसे के ऊपर फिफ्टी टू सिक्सटी परसेंट का रिटर्न निकल के आता है, जो कि कोई भी बैंक आपको प्रोवाइड नहीं करता। तो ये सारे फंडामेंटल कॉन्सेप्ट जो होता है ना, लोगों के तब जागते हैं जब उनके साथ में प्रॉब्लम सामने निकल के आती है। जब सब कुछ सही चल रहा होता है ना मेरे भाई, ये प्लान बी प्लान सी वाला काम ना तब करना चाहिए। और लोग कब करते हैं? जब प्लान ए फेल हो जाता है, अब हम क्या करें मालिक, हमें तो कुछ मिल नहीं रहा, ऐसा होता है। और लोग इस चीज को तब तो ध्यान नहीं देते जब तक कि उनको एक लाख रुपए महीने की सैलरी आ रही है, तब तो मस्त डोमिनोज में खाना, वहां पे आराम से पिज्जा खा रहे हैं, घूम रहे हैं, फिर रहे हैं, मजे मार रहे हैं लाइफ के। बट एक्चुअल में वो मजे मारने का समय नहीं होता, वो होता है अपने आप को फाइनेंशियली स्टेबल करने का समय। क्योंकि आपकी ये गलतियां जो फाइनेंशियली आपने करेक्ट नहीं की है, तो इसके कारण आपके साथ साथ आपकी फैमिली भी सर्वाइव करने वाली है। सिंपल सी बात है, आप खुद इस चीज को सोच सकते हो, मैं किसी को डरा नहीं रहा हूं। बट अगर आप फ्यूचर की बात कर रहे हो ना कि फ्यूचर में trading कैसे रहने वाली है, बट trading का फ्यूचर बेस्ट ही रहने वाला है। क्यों रहने वाला है? मैंने बताया ना, जिस बिजनेस में सबको प्रॉफिट हो रहा हो वो बिजनेस कभी बंद नहीं होता, ये बात ध्यान रखना। और अभी कोविड के बाद में इस बिजनेस में बहुत ज्यादा ग्रोथ हुई है, तो कॉमन सी बात है लोग इसमें इंटरेक्शन कर रहे हैं, इसके अंदर आ रहे हैं, इसको समझ रहे हैं, और समझने वाला पैसा भी कमाएगा। जो इंसान ये सोच रहा है कि मैं आकर सीधा गधे पे सवार होकर करोड़पति बन जाऊंगा, भाई वही तो बंदा यहाँ पे अपना नुकसान कराता है और उस समझदार बंदे की जेब में पैसा जाता है। कॉमन सी बात आती है ना, ये बात समझने की होती है। नाइंटी परसेंट लोग पैसा कमा रहे हैं, मैं एग्री करता हूं, वो जो टेन परसेंट पैसा कमा रहे हैं एक्चुअल में वही लोग कह सकते हो शेयर मार्केट को प्रॉपरली चला रहे हैं, वही लोग टैक्स पे कर रहे हैं। और ये लोग क्या कर रहे हैं बेचारे, ये सैलरी करते हैं, job आती है दस हजार रुपए महीना की और हजार रुपए यहाँ पे दे देते हैं, किसी की एक लाख है तो वो दस हजार दे देता है। अपनी श्रद्धा के हिसाब से वो लोग यहाँ पे अपनी पेमेंट पे कर रहे हैं, कॉमन सी बात है। और यहाँ पर जो लोग हैं वो लोग आराम से टेंशन फ्री होकर काम कर रहे हैं, क्योंकि यही लोग लाइक गवर्नमेंट को टैक्स पे करते हैं। आप क्या सोचते हो कि आपके द्वारा दिए गए छोटे मोटे चुटर मुटर काफी लोग तो ऐसे हैं जो टैक्स पे ही नहीं करते। क्यों नहीं पे करते? वो कहते हैं मेरी income ही इतनी नहीं है। तो भाई सोचो देश कैसे चलता है। तो ये दस परसेंट लोग जो है ना, कह सकते हो ये दस परसेंट।
लोग ही असली गेम प्ले कर रहे हैं और ये करते रहेंगे, तो गवर्नमेंट कभी भी इस चीजों को बंद नहीं करने वाली। रही बात job की, तो job का फ्यूचर आप सब जानते हो कि भाई कंपटीशन इतना ज्यादा है कि अगर कोई इंसान कहता है मैं बीस हजार रुपए में लग जाऊंगा मालिक, बस मुझे ले लो, अपने साथ ले लो, कैसे करके बस ले लो, तो दूसरा इंसान कहेगा मालिक मैं अट्ठारह हजार में जुड़ जाऊंगा और इससे ज्यादा काम करूंगा। अब आप खुद समझो, एक नया इंसान, लाइक बिल्कुल नया इंसान कॉलेज से निकल कर आता है, कोई भी हो सकता है, अगर वो job इंटरव्यू के लिए जाता है तो कॉमन सी बात है, पहले पहले किसी को भी एक्सपीरियंस कद्दू कुछ नहीं होता, तो एक्सपीरियंस तो वहां पे job के टाइम पे फ्रेम में उनको मिलता है ना कि भाई इस टाइम से इस टाइम तक काम किया। अब जो इंसान सबसे सस्ता प्राइस में अपने आप को बेचने के लिए तैयार है उसको कंपनी हायर कर लेगी। हायर करने के बाद में आपको पता होगा वहां पे बॉन्ड सिस्टम होता है कि भाई टू इयर्स तक आप हमारी कंपनी को छोड़ के नहीं जा सकते, अगर तुम छोड़ के जाओगे तो बेटा दो लाख रुपए या तीन लाख रुपए आपको हमको पे करने पड़ेंगे। तो उस कंडीशन में आप अपनी गर्दन खुद ब खुद कंपनी के मालिक के हाथ में थमा देते हो कि लो जी मालिक, जब मर्जी हो तब मेरी गर्दन को दबा देना। यही तो होता है ना रियलिटी में। प्लस हम बात करें, ये तो बात है कंपटीशन की, इतनी कंपटीशन है पूछो मत। आप अट्ठारह हजार वाले को ढूंढो, दो बंदे और दिखेंगे जो सोलह हजार में भी तैयार होंगे, कुछ ऐसे होंगे उसी काम के लिए पंद्रह हजार में भी तैयार होंगे। और ये स्टार्टिंग की सैलरी मैं उन इंसानों की बात कर रहा हूं, लाइक बीटेक की बात की जाए, एमबीए करने के बाद में ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज की सैलरी अगर हम ले रहे हैं, मैं आपको बोलना चाहूंगा बीटेक पे छह लाख रुपए आपने इन्वेस्ट किए, एमबीए पे चार लाख इन्वेस्ट किए, चार लाख गिरे से गिरे की बात कर रहा हूं, ठीक है, टोटल दस लाख रुपए की आपने investment की और दस लाख रुपए की investment के साथ साथ आपने कह सकते हो चार साल डिग्री में, दो साल तीन साल एमबीए में, प्लस उसके साथ में दो साल एक्सपीरियंस गेन करने में, तो छह से सात साल आठ साल के बाद में अगर आपको बीस हजार, तीस हजार, चालीस हजार की सैलरी के लिए सर्वाइव करना पड़ रहा है, देन कुछ ना कुछ गड़बड़ है, मतलब दया कुछ ना कुछ गड़बड़ है, समझ जाओ, ये बात आपको समझनी पड़ेगी। और लोग कहते हैं कंपटीशन की बात कर रहे हो, भाई competition day by day grow करेगा। आपको क्या लगता है प्राइवेट सेक्टर या फिर गवर्नमेंट सेक्टर की बात करूं, गवर्नमेंट की मैं बात करूं तो गवर्नमेंट तो बात ही अलग है। वहां पर बात करें तो हजार सीट अवेलेबल होती है, फॉर्म फिल करने वाले दस लाख होते हैं। आप खुद हिसाब लगा सकते हो कि आपके लाइक कह सकते हो क्या कंडीशंस होंगी आपकी वहां पे सिलेक्शन काउंट हो। कॉमन सी बात है, कोई भी बेसिकली ये चीज कहना मुश्किल है। लाइक मैं आपको पहले भी ये चीज़ गेम समझा चुका हूँ, गवर्नमेंट कभी भी गवर्नमेंट एग्जाम्स को बंद नहीं करेगी। क्यों गवर्नमेंट एग्जाम बंद नहीं करेगी, इस रियलिटी में कई वीडियो में समझा चुका हूँ। गवर्नमेंट चाहती है कि आपका वो झुंझुना बंद कभी ना किया जाए। आज दस लाख हैं, कल को जनसंख्या बढ़ेगी, पंद्रह लाख भी होंगे, बीस लाख भी होंगे, लाइक तीस लाख भी होंगे जो फॉर्म फिल करेंगे। फॉर्म फिल करने के बाद सीट्स क्या है, हजार थी पंद्रह सौ कर दो, दो हजार कर दो, तीन हजार कर दो, मतलब इतना चलेगा। क्यों चलेगा? रीजन है, गवर्नमेंट भी चाहती है कि जो आम बंदा, आम बंदा मतलब जो बच्चा है वो गवर्नमेंट में जब मान लीजिए बच्चा है वो पास हुआ, कॉलेज डिग्री पास हुई, तो उसको कुछ झुंझुना मिल जाए। अब वो क्या है, वो कहेगा मैं स्टूडेंट हूँ, एस्पिरेंट हूँ, मैं तैयारी कर रहा हूँ जी, उस कंडीशन में वो अपने आप को बेरोजगार फील नहीं करेगा और उस कंडीशन में कह सकते हो उसकी फैमिली मेंबर भी ये कहेगी हमारा बच्चा तो तैयारी कर रहा है जी, समझ रहे हो, तो वो बेरोजगार वाला थप्पा है ना वो उसके ऊपर से हट जाएगा। और गवर्नमेंट इस बात को भली भांति जानती है, वो कभी गवर्नमेंट एग्जाम्स को बंद नहीं करेगी, ये बात ध्यान रखना, वो हमेशा चालू रखेगी, चाहे उसको जबरदस्ती नुकसान हो, बट वो फिर भी चालू रखेगी। और आपको बताना चाहता हूं जितनी सीट्स निकलती है ना, अगर मैं फॉर्म्स का कैलकुलेशन करूं कि एक फॉर्म नॉर्मली 400-500 रुपए का है, जितने लोगों ने उसको फॉर्म को फिल किया, जितनी गवर्नमेंट की income हुई, अगर उस income को एफडी करा दिया जाए ना, तब भी उन हजार लोगों की सैलरी निकाली जा सकती है। इतना बड़ा अमाउंट वो लोग ह्यूज अमाउंट इकट्ठा कर लेते हैं केवल और केवल फॉर्म सेल कर करके। एंड सबको पता है कि सीट हजार दो हजार है और कितनी सैलरी पा लेगा एक आदमी। अगर वो इंसान 30 साल की एज में भी आता है, 60 साल में रिटायर हो जाता है, तो गवर्नमेंट भी कैलकुलेशन करके रखती है कि मालिक ये 2000 जो लोग हैं ना, इनकी सैलरी इनके द्वारा दिए गए फॉर्म्स के थ्रू ही कमाई हुई income से अचीव करेंगे। और ये गवर्नमेंट का प्लान होता है। आम जनता को तो झुंझुना कद्दू कुछ नहीं पता होता पीछे के प्लान्स क्या हैं। आपको मैं फिर बोलना चाहूंगा, आपको क्या लगता है कि गवर्नमेंट जो है वो लाइक हमारे पॉलिटिशियंस की वजह से चलती है? नहीं मालिक, उसके पीछे बड़े दिमाग वाले ऑफिसर्स बैठे होते हैं और वो लोग इस कैलकुलेशंस को भली भांति जानते हैं कि किस तरीके से काम किया जाता है और क्या ये गेम है। तो आप कॉम्पिटिशन की बात करेंगे, फ्यूचर की बात करेंगे job के अंदर, तो भाई आपकी चॉइस। आप बात करेंगे गवर्नमेंट एग्जाम्स की बात करेंगे या गवर्नमेंट जॉब्स की बात करेंगे तो भी आपकी चॉइस। अब मैं आपको बोलता हूं एक ऐसी जगह जहां पे कोई कंपटीशन है ही नहीं, आपकी स्ट्रेटजी आपके साथ, आपका काम करने का तरीका आपके साथ, आप खुद के मालिक, आपको जब मर्जी तब काम करो, जब मर्जी तब मत काम करो। आपको यह भी पता है कि कभी बंद नहीं होगा। क्यों? अगर सोचो निफ्टी, बैंक निफ्टी या करेंसी या फिर कह सकते हो हमारा stock market बंद हुआ, तो आप मुझे एक बात बताओ, जिस जगह से करोड़ों रुपए की income होती हो, बड़ी बड़ी कंपनी, देश की बड़ी बड़ी कंपनी, टॉप 50 कंपनी छोड़ो, बड़ी बड़ी सब कंपनीज के शेयर्स शेयर मार्केट में लिस्टेड हैं, उनके ऊपर trading होती है। और trading होती है तो आपको समझो trading के अंदर पैसा किसका होता है? एक तो बेसिकली आम आदमी का तो होता ही होता है, प्लस जो बड़े प्लेयर्स होते हैं उनका भी पैसा होता है, कॉमन सी बात है। लाइक पॉलिटिशियंस का भी पैसा होता है, ऑफिसर्स का भी पैसा होता है, हर चीज का कह सकते हो कैलकुलेशन किया जाता है। उस बात में आप देखोगे तो ये stock market एक ऐसी जगह है, आम आदमी की जेब से पैसा निकालकर अमीर आदमी को और अमीर बनाने का प्लान काउंट किया जाता है। रीजन है, इस अमीर आदमी के पास में प्लान्स हैं, वो लोग लॉन्ग टर्म कैलकुलेशंस करके काम करते हैं। यहां पर क्या है, एक इंसान 1 लाख रुपए महीना कमाता है, मैं एग्री करता हूं, वो सुबह 8 बजे जाता है, शाम को 8 बजे आता है, ठीक है। दूसरा इंसान महीने के 4 लाख 5 लाख भी कमाता है, प्लस वो लोग बेसिकली ना तो कहीं job करते, ना वो कहीं पे जाते, ना वो किसी के ना कह सकते हो नौकर हैं, बट फिर भी हमारी सोसाइटी इस इंसान को ज्यादा वैल्यू देगी। अब ये चीज हमारी सोसाइटी में प्रॉब्लम है, हमारे माइंड में प्रॉब्लम नहीं है। आज के समय में बच्चों का माइंडसेट चेंज हो रहा है। अगर आज आप बात करो तो इंसान अभी सबसे पहले पता है किस चीज पे ध्यान देता है? टाइम वैल्यू। भाई मैं job के अंदर में टाइम कितना जाएगा, हेल्थ वैल्यू, ठीक, हेल्थ वैल्यू, भाई कॉमन सी बात है, मेरी हेल्थ का कोई प्रॉब्लम तो नहीं होगी, कॉमन सी चीज़ है। प्लस यहाँ पे ध्यान दिया जाएगा कि मुझे कितने लंबे समय तक के काम करना पड़ेगा, कॉमन सी बात है, अपनी आप को चीज़ ध्यान रखी जाती है। बट ये चीज़ें शेयर मार्केट में बात करें, कोई कॉम्पिटिशन की बात ही नहीं है। आपको काम करना आता है तो आप पैसा कमाओगे, आपको काम करना नहीं आता तो आप यहाँ पे लॉस कराओगे। सिंपल फंडामेंटल कॉन्सेप्ट। रही बात stock market की, कोई कहे बहुत सारे लोग आते जा रहे हैं, मुझे हंसी आती है, कुछ लोग कहते हैं अब तो सबको सब stock market करने उतर गए जी, हम देख रहे हैं। वो भाई जितने लोग यहाँ पे आएंगे ना उतना ज्यादा पॉजिटिव है stock market के लिए। क्यों पॉजिटिव है सोचो, आपने एक प्रोडक्ट खरीदने के लिए ऑर्डर लगाया, भाई सौ रुपए का खरीदना चाहता हूं, अब आप बाय करना चाहते हो तो मेरे भाई वहां पे ना कोई ना कोई सेल करने के लिए भी होना चाहिए सौ रुपए का प्रोडक्ट को, तभी तो वहां पे ऑर्डर मैच होगा ना आपका। सोचो यहाँ पे बाय करने के लिए है, सेल करने के लिए कोई है ही नहीं, तो यहाँ पे जितने ज्यादा लोग आएंगे उतनी ज्यादा वॉल्यूम होगी, उतना ज्यादा कह सकते हो यहाँ पे काम करना और अच्छा हो जाएगा, लोगों की इन्वॉल्वमेंट बढ़ेगी, सिंपल सी बात है। दूसरी चीज आ जाती है, कोई कंपटीशन नहीं है, हर घर के अंदर बेसिकली चाहे एक ट्रेडर बैठा हो कोई फर्क नहीं पड़ता, डिपेंड करेगा उसकी स्किल्स के ऊपर कि वो पैसा कैसे कमा पाएगा, कॉमन सी बात है। अब जैसे बात की जाए, यहाँ पे आप देख सकते हो कुछ ना करते हुए भी हजार दो हजार अकाउंट में एंटर कर रहे हैं ना, हम तो उसमें ही खुश हैं। आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप कितनी ट्रेड करते हो, कैसे करते हो। देखो चाहे मैं कहता हूं दिन के दो हजार आ रहे हैं ना, अगर हम बीस दिन भी ट्रेड कर लेते हैं तो चालीस हजार रुपए बन गए। भाई दस बारह लाख रुपए के ऊपर चालीस लाख रुपए, चालीस हजार रुपए बनाना, इट्स नॉट लाइक बहुत रॉकेट साइंस, बट मेन चीज है अगर बन गए देन डेफिनेटली वो बहुत अच्छी बात है। आप खुद हिसाब लगा सकते हो, अगर दस लाख के ऊपर बेसिकली दस लाख का फंड यूज नहीं होता, फिर बता देता हूं, तो चालीस हजार भी अगर बन जाते हैं उस कंडीशन में नॉर्मली फोर परसेंट का रिटर्न काउंट होता है। यहाँ पे मैं मंथ की बात कर रहा हूँ और मैं फिर बोलता हूँ मैं कोई सेबी रजिस्टर्ड एडवाइजर नहीं हूँ, मैं ये कैलकुलेशन अपने बेसिस पे कर रहा हूँ, आप अपनी कैलकुलेशन अपने हिसाब से कर सकते हो, क्योंकि मेरे पास ऐसे लोग भी आते हैं जो दस लाख के ऊपर महीने के दो लाख कमाने की बातें करते हैं और मैं अंदर अंदर हंसता हूं कि भाई ये पढ़ा लिखा आदमी, ठीक है, ये कौन सी डिग्री लेके आया है। और मैं तो एक बंदे से पूछा भी इसके सर आपकी डिग्री कौन सी है, कहता मैंने ये कर रखा है। मैंने कहा सर वो रियल है या कुछ गड़बड़ है? कहते हैं मतलब, मैंने कहा मतलब यह है कि कौन से आपको बैंक के अंदर है, कौन सी investment पे ट्वेंटी परसेंट मंथली रिटर्न मिलता है। मेरे भाई आप गलत जगह पे बात कर रहे हो। ये चीज़ आपको समझनी है कि शेयर मार्केट में कोई कंपटीशन नहीं है। तो अगर मैं इसके फ्यूचर की बात करूं तो भाई फ्यूचर में इसके अंदर जितने लोग एंटर करेंगे उतना ज़्यादा इसके लिए अच्छी बात होगी। गवर्नमेंट को ज़्यादा से ज़्यादा टैक्स मिलने वाला है। आम जनता की बात करें तो उसके पास नॉलेज होगी तो उसको भी पैसा मिलने वाला है। कॉमन सी बात है भाई, लोग क्या कर रहे हैं, काफ़ी सारे ऐसे ऐप होते हैं, फैंटेसी ऐप होते हैं जिनके अंदर जुआ खेलने के लिए तैयार हैं, ठीक है। लोग जुआ तो खेलना चाहते हैं बट शेयर मार्केट को जुआ यूं बताते हैं क्योंकि उनको पता कुछ कद्दू नहीं होता, एंड उसके बाद में फिर वो कहते हैं यहाँ पे तो मेरा नुकसान हो गया। मैं ऐसे ऐसे लोगों को जानता हूँ, मैं काफ़ी लोगों को ऐसा फील कर चुका हूँ कि यार ये इंसान इतना पढ़ा लिखा आदमी है, सिक्सटी रिटायर हो चुका है, टीचर है, प्रिंसिपल रहा है, फिर भी उसको फाइनेंशियल नॉलेज शून्य है। कॉमन सी बात है। तो आप समझ सकते हो कि मनी के बारे में सीखना समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, तभी आपका फ्यूचर ज़रूर ब्राइट होगा। और रही बात शेयर मार्केट के फ्यूचर की, भाई इसमें कोई दिक्कत नहीं आने वाली। एक बात ध्यान रखना, आपकी job वाली जो है ना, job वाली लाइफ के अंदर प्रॉब्लम्स आ सकती हैं। सिंपल सी बात है, कंपनी में प्रॉब्लम आ गई तो आपको job के तहत भागना पड़ेगा इस शहर, इस शहर से दूसरे शहर। कॉमन सी बात है। आपको बेसिकली आप कहने लगे कि भाई बिजनेस करना है तो बिजनेस में भी प्रॉब्लम आ सकती है। बताया ना मैंने, काफ़ी बिजनेस ऐसे होते हैं, काफ़ी का मैं कहता हूँ शेयर मार्केट के अलावा सारे बिजनेस ऐसे होते हैं। अगर बिजनेस ऊपर की तरफ ग्रो कर रहा है, आपके प्रोडक्ट की डिमांड है, देन डेफिनेटली प्रॉफिट होगा। अगर बिजनेस ठंडा पड़ जाए, लाइक कोई डिमांड नहीं है, तो भी आपको लॉस होगा। गिर जाए बिजनेस तो, तो लॉस ही लॉस होगा। तो बिजनेस में भी प्रॉब्लम काउंट होती है। बट शेयर मार्केट की बात करें तो तीनों जगह से पैसा बना सकते हो। ऊपर जाए मार्केट तब भी, नीचे जाए तब भी, साइडवेज हो जाए तब भी। एग्जाम्पल आपके सामने है, मैंने दिखाया ना अभी आपको, ये देख रहे हो ना, ये बेसिकली एग्जाम्पल है आपके सामने कि भाई पूरे दिन मार्केट साइडवेज पड़ी रही। और कॉमन सी बात है, पिन पॉइंट एंट्री होने के बाद की बात कर रहा हूं, साइडवेज पड़ी रही, यहां तक आने पर 2000 तक का प्रॉफिट दिखाई दिया था। बट अगेन शाम के समय अगेन यहां पर उसी प्राइस पे आ गया प्राइस, बट फिर भी आप देखोगे तो सेवन फिफ्टी रुपीज प्लस हो गया। क्यों हो गया? टाइम डिके के कारण हो गया। कॉमन सी बात है, ये ऑप्शन सेलिंग की गई थी और जिसने इसको ऑप्शन को बाय किया होगा उस बेचारे को सात सौ पचास रुपए का नुकसान हो गया होगा। सिंपल कॉन्सेप्ट आपके सामने है। आई विश यहां तक की बातें क्लियर हो गई होगी। जो भी इंसान को लगता है कि फ्यूचर आने वाला बहुत बुरा है शेयर मार्केट का, भाई आप गलत जगह से पंगा ले रहे हो, यहाँ पे कोई भी प्रॉब्लम निकल कर नहीं आने वाली। और मैं फिर बोलता हूँ, ये जो तीन ट्रेड हैं मंडे में आप देखोगे तो ये ग्रीन में ही निकलने वाली है, ये भी ग्रीन में आ चुकी है और ये भी ग्रीन में ही आने वाली है। क्लियर? सो ये बात दिमाग में बिठा लेना। काम करने का तरीका यही आपको डिफरेंट करेगा, लाइक डिफरेंट बनाएगा शेयर मार्केट में। रही बात काम करने के तरीके की, तो मैं बता देना चाहता हूँ काफ़ी सारे लोग ऐसे होंगे जो लोग ये चीज़ें जानते हैं कि कैसे काम किया जाता है। तो अगर आप भी लाइक इस पर्टिकुलर ग्रुप में जुड़ना चाहते हो जिसके अंदर छह अक्टूबर में मैंने सुबह लाइक एट फोर्टी फाइव पर ही लेवल शेयर किए थे एजुकेशनल पर्पज़ के लिए, पेपर ट्रेड करने के लिए। मैं पहले बोलता हूँ, पहले पेपर ट्रेड किया जाना चाहिए असली पैसे को लगाने से पहले। यहाँ पर क्या है, यहाँ पे आपको मॉर्निंग में ही लेवल शेयर कर दिए जाते हैं और मैक्सिमम टाइम वो लेवल बहुत ही परफेक्शन के साथ work करते हैं। आप मेरी वीडियोस को चेक कर सकते हैं कैसे काम किया जाता है। अगर आप इस पर्टिकुलर ग्रुप में एंटर करना चाहते हैं तो फ़ोन नंबर है, नंबर मैं लिख देता हूँ क्या करना है। नंबर की बात करें तो नंबर है nine eight three seven four eight two eight nine zero. Second number है eight zero seven seven five two one zero four three. इनमें से किसी भी नंबर पे आप हाई कर सकते हैं। स्पेशली प्लीज़ इस वाले नंबर पे करना, व्हाट्सअप नंबर पे हाई, आपको डिटेल शेयर कर दी जाएगी। यहाँ पर अगर आप जुड़ना चाहते हैं डिस्कॉर्ड सर्वर के अंदर, तो आपको करना क्या है, या तो आप इस नंबर पे मैसेज करके कंटिन्यू कर सकते हैं विदाउट अकाउंट ओपनिंग के। अगर आप चाहें तो नीचे मैंने थ्री demat अकाउंट्स की लिंक दी हुई है, उनमें से किसी भी एक के साथ में आप अपना अकाउंट ओपन करेंगे तो आपको इस डिस्कॉर्ड सर्वर के अंदर ऐड कर लिया जाता है। वरना ऑप्शन नंबर टू भी है जिसमें आपको अकाउंट ओपन करने की जरूरत नहीं है, उसके लिए आप इस नंबर पर मैसेज कर सकते हो कि भाई मुझको ऐड होना है, आपको डिटेल शेयर कर दी जाएंगी। आज की वीडियो का क्वेश्चन जो है वो है 92 प्लस 92 कितने होते हैं, ज़रा इसको प्लस करके मुझे सेंड कीजिए इस पर्टिकुलर व्हाट्सअप नंबर के ऊपर, ठीक है। इसी के साथ मैं आज की वीडियो बंद करता हूँ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर एंड जो भी रिजल्ट्स आते हैं आपको शो करता हूँ। ये ग्रुप की बात की जाए तो ये ग्रुप के अंदर आप ईजिली कंटिन्यू कर सकते हैं। और इसी तरीके से जो लेवल्स होते हैं आप देख सकते हो, पिन पॉइंट एंट्री, लाइक कोई एंट्री यहाँ पे करेगा तो भाई एंट्री आप यहाँ करो ना सही जगह पर, और एंट्री करने के बाद में वेट करो सही टारगेट का कि टारगेट अचीव हो, वरना नहीं होता तो भी अपने पापा का कुछ नहीं जाता। ये बात ध्यान रखना, प्लान बी हमेशा अवेलेबल होना चाहिए आपके पास में, ठीक है। सो इसी के साथ आज की वीडियो बंद करता हूँ। आपको ये चीज़ समझ में आ गई होगी कि काम करने का तरीका क्या है, कैसे काम किया जाता है। यहाँ पर आप इस नंबर पर आंसर ज़रूर दें जो वीडियो में मैंने पूछा है अभी क्वेश्चन आपसे, इसका आंसर मुझे इस नंबर पे ज़रूर शेयर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट वीडियो के अंदर।